जो simandhar swami ke paas जाना चाहते हैं या जो चाहते हैं उनका अगला जन्म वर्तमान के TIRTHANKAR simandhar swami के चरणों में हो, जिससे वे एक ही जन्म में सिद्ध बुद्ध मुक्त हो सके, जन्म मरण की परंपरा से छुटकारा पा सके और कैवल्य को प्राप्त करके उसी समय उनके चरणों में मुक्त हो सके। तो उन्हें एक काम अवश्य ही करना होगा और बार-बार उसे खुद को याद दिलाना होगा कि उसे मुक्त होना है, simandhar swami ke paas जाना है, उनके चरणों में रहना है। दिन में जब भी थोड़ा सा भी समय मिले खुद को जगाएं और ये भावना भाएं, क्योंकि TIRTHANKAR बनने के 20 बोलों में एक बोल है अरिहंतों की या तीर्थंकरों की भक्ति, स्तुति, वंदना, आराधना और नमन। बस यही एक मार्ग है। जितनी गहरी भावना, जितना गहरा लगाव simandhar swami के प्रति होगा, उतनी ही या उतना ही निश्चित मान ले अगला जन्म simandhar swami के चरणों में गुजारने को मिलेगा। अगर दुनिया के सब आकर्षण फीके लग रहे हैं, एकमात्र नज़रों में simandhar swami बसे रहते हैं, तो खुश हो जाएं कि आपकी प्रार्थना स्वीकार होने वाली है। जो लोग ब्रह्म मुहूर्त में उठकर simandhar swami की वंदना, अर्चना, भाव पूजा करते हैं, उनकी वंदना सीधे simandhar swami तक पहुंचती है, क्योंकि इस समय को या ब्रह्म मुहूर्त को अपूर्व काल भी कहते हैं। इस समय मंदिरों में TIRTHANKAR भगवान की प्राण प्रतिष्ठित मूर्ति को देवों का रक्षण प्राप्त होता है। अभी simandhar swami की सेवा में 1 करोड़ देवी देवता है। simandhar swami अभी देहधारी है, प्रत्यक्ष में हाजिर है, इसलिए इन्हें प्रकट प्रभावी भी कहते हैं। इस ब्रह्म मुहूर्त में simandhar swami का किया गया ध्यान, आराधन सब उनके पास डायरेक्ट पहुंचता है और शासन से भी देवी देवता का स्मरण भी उनके पास जाता है। तो हो सके तो मंदिर जाए या नहीं जा सकते तो ब्रह्म मुहूर्त में उनका ध्यान लगाए और अपनी भावना बताएं। जिस प्रकार किसी भौतिक वस्तु की प्राप्ति में हम दिन रात एक कर देते हैं, ठीक वैसे ही simandhar swami की ऐसी भक्ति हो कि व्यक्ति को पता ही न चले कि दिन है या रात, पेट भरा है या भूखा। इस तरह जब व्यक्ति खुद को भूलने लग जाए TIRTHANKAR भगवान की आराधना करते करते, तब समझ ले कुछ ऐसा होगा जिसकी कल्पना भी नहीं की होगी। तो कितने लोग मुक्त होने के लिए कुछ भी करने को तैयार है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।